आजकल टैबलेट्स का डिमांड काफ़ी हद तक बढ़ गया है। ज़्यादा करके लोग tablet ख़रीदना पसंद करते हैं और Samsung ने अपना ये नया tablet इंडिया में लॉन्च कर दिया है, जिसका नाम है Samsung Galaxy Tab A8। अब ये जो tablet है इसे स्टूडेंट्स, ऑफिस वर्क के लिए या फिर अगर आप ज़्यादा मूवीज़ वॉच करते हैं, मतलब कि एंटरटेनमेंट के लिए भी आप ये जो tablet है इसका उपयोग कर सकते हैं। इस tablet की खासियत ये है कि ये सिम स्लॉट के साथ में आता है, मतलब कि इसमें आप 4G सिम डाल सकते हैं और जो 4G नेटवर्क है ऑन द मूव इसे यूज़ कर सकते हैं। मुझे लगता है कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है और ज़्यादा करके जो नए टैबलेट्स मार्केट में लॉन्च हो रहे हैं उनमें जो सिम स्लॉट का फीचर है वो नहीं आता है। तो ये काफ़ी बढ़िया tablet है, खास करके इसलिए क्योंकि ये सिम फंक्शनैलिटी के साथ में आता है। चलिए सबसे पहले मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ, देखते रहिए। तो ये है Samsung Galaxy Tab A8। अब ये जो tablet है आज की तारीख में काफ़ी काम में आ सकता है। चलिए मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ। बॉक्स में आपको ये tablet मिलने वाला है। इसे इस प्रकार से पैक किया हुआ है। ये सिल्वर फिनिशिंग के साथ में आता है और काफ़ी slim है। बॉक्स में इसके अलावा ये यूज़र मैनुअल दिया हुआ है जिसमें आपको इस प्रोडक्ट के बारे में जानकारी मिल जाएगी। USB to type C data cable और ये 5 वोल्ट्स 1.5 एम्पियर्स का चार्जर बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। ये है सिम ट्रे इजेक्टर पिन, ये भी बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। तो ये है Galaxy Tab A8। इस पर टू टोन कलर्स का उपयोग किया गया है। ये थोड़ा सा डार्किश शेड का है, ग्रे, और ये सिल्वर टाइप का है। मेटालिक फिनिशिंग के साथ में आता है। यहाँ पर Samsung लिखा हुआ है और ये रियर कैमरा सेटअप यहाँ पर दिया हुआ है। ओवरऑल जो डिज़ाइन है काफ़ी इम्प्रेसिव है और ये जो tablet है देख सकते हैं कि ये काफ़ी slim है। यहाँ पर टाइप सी पोर्ट दिया हुआ है, ऑडियो जैक भी दिया हुआ है, जो कि आज की तारीख में बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो tablet है इससे हम ज़्यादा करके वीडियो चैटिंग करते हैं, जो प्रेजेंटेशंस है वो प्रेजेंट करते हैं या फिर उसे व्यू करते हैं, तो ऑडियो जैक बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है अगर आपको वायर्ड हेडफोन्स या माइक्रोफोन को कनेक्ट करना है तो। वैसे इसमें स्पीकर और माइक्रोफोन भी दिया हुआ है, उसका भी आप उपयोग कर सकते हैं। quad speakers के साथ में आता है। यहाँ पर दो स्पीकर वेंट्स हैं और इस साइड पर दो स्पीकर वेंट्स दिया हुआ है। यहाँ पर एक पॉइंट है माइक्रोफोन का और यहाँ पर एक पॉइंट है माइक्रोफोन का। सिम ट्रे को मैंने इजेक्ट कर लिया है और यहाँ पर आप एक माइक्रो एसडी कार्ड का उपयोग कर सकते हैं और एक नैनो सिम का उपयोग कर सकते हैं। वैसे ये 4G support के साथ में आता है, इसमें 5G support नहीं दिया हुआ है। इस लॉकडाउन के समय यूज़र का जो यूसेज पैटर्न है वो काफ़ी हद तक चेंज हो चुका है। ज़्यादा करके लोग जो डिवाइसेस हैं उनका उपयोग कर रहे हैं। tablet एक बढ़िया ऑप्शन है स्मार्टफोन्स के कंपैरिजन में क्योंकि ये बड़ा डिस्प्ले के साथ में आता है और ख़ास करके अगर आप प्रेजेंटेशन कर रहे हैं या फिर प्रेजेंटेशन वॉच कर रहे हैं तो उसके लिए एक बड़ा स्क्रीन एक बेहतर ऑप्शन है। वैसे लैपटॉप एक बढ़िया ऑप्शन है, लेकिन ज़्यादा करके लोग लैपटॉप अफोर्ड नहीं कर पाते हैं, तो नेक्स्ट बेस्ट ऑप्शन स्मार्टफोन के बाद वो है tablet. और ये जो tablet है इसमें सिम स्लॉट दिया हुआ है, आप 4G नेटवर्क इसके साथ में यूज़ कर सकते हैं, जो कि मुझे लगता है कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज की तारीख में जो बच्चे हैं खास करके उनका जो स्कूलिंग एक्टिविटीज़ हैं ये भी tablet पर हो रहा है या फिर मोबाइल फ़ोन्स पर हो रहा है या फिर लैपटॉप्स पर हो रहा है। वैसे ज़्यादा करके घरों में वाईफाई नेटवर्क होगा, लेकिन अगर आपके पास वाईफाई नेटवर्क नहीं है तो ये जो सिम स्लॉट वाला tablet है ये एक बेहतर ऑप्शन होगा। और ये जो फंक्शनैलिटी है ज़्यादा करके जो नए टैबलेट्स मार्केट में लॉन्च हो रहे हैं जो कि बजट फ्रेंडली प्राइस टैग के साथ में आते हैं, उनमें ये जो सिम फंक्शनैलिटी है ये नहीं दिया हुआ है। तो ये जो Samsung Galaxy Tab A8 है, खास करके जो सिम फंक्शनैलिटी है इसके कारण काफ़ी बढ़िया बन जाता है, क्योंकि इसमें सिम स्लॉट दिया हुआ है। आप इसके साथ में कॉलिंग भी कर सकते हैं, कॉल को रिसीव भी कर सकते हैं और ख़ास करके 4G नेटवर्क का उपयोग करके ऑन द मूव जो इंटरनेट है उसे भी एक्सेस कर पाएंगे अगर आपका वैसा रिक्वायरमेंट है तो। तो इसकी बिल्ड और फिनिशिंग बहुत ही बढ़िया है। इसका जो डिस्प्ले है ये काफ़ी बड़ा है, 10.5 इंचेस का है। डिस्प्ले की क्वालिटी अच्छी है, वैसे ये TFT display है, 1920 बाय 1200 पिक्सल्स resolution है। डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है, टच रिस्पॉन्स भी काफ़ी अच्छा है और ये आई कंफर्ट शील्ड के साथ में आता है, जो कि ये देखिए जो कलर है इसने चेंज कर दिया है, तो आपकी आंखों के लिए ये जो मोड है काफ़ी कंफर्टेबल रहेगा। एज पैनल्स का भी यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है, तो इस प्रकार से आप स्पेसिफिक एप्लीकेशंस को एक्सेस कर पाएंगे। एक तरह से क्विक एक्सेस ऑप्शन है। अगर आपने इसके पहले एमोलेड डिस्प्ले का उपयोग किया होगा तो हो सकता है कि जो TFT display है ये आपको पसंद ना आए, क्योंकि जो एमोलेड एक्सपीरियंस है वो एक अलग ही लेवल का है। लेकिन अगर आपने पहले एमोलेड tablet यूज़ नहीं किया है तो आप ये जो TFT display वाला tablet है इसके लिए जा सकते हैं, खास करके अगर आपका बजट इशू है तो। इसमें जो माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट है इसमें आप वन टी बी तक का एक्सटर्नल माइक्रो एसडी कार्ड का उपयोग कर सकते हैं। डुअल बैंड वाईफाई है, ब्लूटूथ 5.0 टेक्नोलॉजी का उपयोग किया गया है। पीसी सिंक भी आप इसके साथ में कर सकते हैं स्मार्ट स्विच के ज़रिए। इस पर 8 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा दिया हुआ है और जो front camera है वो 5 मेगापिक्सल का है। वैसे जो कैमरे की क्वालिटी है ये ओके टाइप की है। ये देखिए कुछ सैम्पल्स हैं। इसके साथ में आप पोर्ट्रेट शॉट्स भी शूट कर पाएंगे। 6.9 mm थिकनेस है और इसका वज़न है तकरीबन 508 ग्राम्स। इसमें यूनिसॉक प्रोसेसर का उपयोग किया गया है। ये देखिए ये है गीक बेंच 5 स्कोर। नॉर्मल यूसेज के लिए ये काफ़ी बढ़िया है, खास करके स्टूडेंट्स के लिए और वर्क फ्रॉम होम के लिए। तो क्या ये tablet Call of Duty game खेल पाएगा? ये देखिए ये जो गेम है मैं इसी tablet पर खेल रहा हूँ। वैसे मैं आपको बता दूँ कि ये जो गेम है ये मैं लो क्वालिटी में खेल रहा हूँ। जो ग्राफिक्स की क्वालिटी है, जो डिटेल्स है वो इतना हाई नहीं है, लेकिन ये जो tablet है ये गेम खेल पा रहा है। ये देखिए इसमें बिल्ट इन जीपीएस भी दिया हुआ है और इसकी जो बैटरी लाइफ है ये भी काफ़ी बढ़िया है। इसमें 7040 mAh की बैटरी है जो कि आसानी से up to one day last कर लेगा, लेकिन बॉक्स में स्लो चार्जर दिया हुआ है तो चार्ज करने के लिए समय लगने वाला है। ये थ्री जी बी या फोर जी बी रैम ऑप्शंस में अवेलेबल है और थर्टी टू जी बी या फिर आप सिक्सटी फोर जी बी ऑप्शंस के लिए जा सकते हैं। ये Samsung One U I three point one run कर रहा है जो एंड्रॉयड 11 पर बेस्ड है। देखिए अगर आप ज़्यादा मूवी वॉच करते हैं तो ये जो tablet है आपके लिए काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है। एक तो इसमें ऑडियो जैक दिया हुआ है तो आप वायर्ड ईयरफोन्स को कनेक्ट कर सकते हैं। वैसे इसमें ब्लूटूथ है, आप वायरलेस हेडफोन्स या ईयरफोन्स को भी कनेक्ट कर सकते हैं। और अगर आप एक्सटर्नल स्पीकर को कनेक्ट नहीं करना चाहते हैं तो इसमें जो बिल्ट इन चार स्पीकर्स दिया हुआ है, इससे भी आपको बढ़िया स्टीरियो एक्सपीरियंस मिल सकता है। तो इस मोड में आप जो वीडियोस है उसे वॉच कर सकते हैं। एक तरह से सिक्सटीन इस टू नाइन का एस्पेक्ट रेशियो आपको मिल जाता है और जो व्यूइंग एक्सपीरियंस है काफ़ी बढ़िया है। जहाँ तक प्राइसिंग का सवाल है, three G B thirty two G B WiFi only variant, इसका प्राइसिंग है सेवनटीन ट्रिपल नाइन। और अगर आप WiFi plus L T E variant के लिए जाना चाहते हैं उसका प्राइसिंग है ट्वेंटी वन ट्रिपल नाइन। ये प्रोडक्ट अमेजॉन पर अवेलेबल है, उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ये प्रोडक्ट आपको कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और देखते रहिए।